Tapasya Safalta Ki बहुत बार सुना है, पर क्या वास्तविकता में इसका अनुसरण करा है? अगर आप चाहते हैं कि आपका भी इंजीनियर या डॉक्टर बनने का सपना, आईआईटी या मेडिकल में जाने का सपना, या मैं कहता हूं आईएएस या सीए बनने का सपना, या और किसी बड़ी फील्ड में फुटबॉल या क्रिकेट क्रिकेटर बनने का सपना, या ओलंपिक में गोल्ड मेडल लाने का सपना, कोई भी सपना हो उसके लिए तपस्या करनी पड़ती है। तो Tapasya Safalta Ki क्या है ये? आज मैं आपसे बात कर रहा हूं, मैं आपका अपना नितिन विजय। आप सभी लोगों का प्रेम जो आप बनाए रखते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। आज बात कर रहा हूं इस बात की कि कैसे तपस्या करेंगे ताकि हम ताकि हम अपने सपनों के शिखर तक पहुंच पाएं। सर ये तपस्या किन बच्चों के लिए है? अगर मैं आपसे बात करूं तो मैं आज एक अच्छे कोर्स की बात कर रहा हूं, बहुत खुशी का मौका है, बहुत स्ट्रक्चर्ड करके हम एक कोर्स लेके आए हैं जिसका नाम भी हमने तपस्या रखा है, क्योंकि इसके लिए आपको कम से कम तीन या चार साल की मेहनत करनी पड़ेगी। हाँ, तपस्या नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि तीन और चार साल की तपस्या करनी पड़ेगी। डरने की जरूरत नहीं है कि सर बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है। तपस्या करनी पड़ेगी। तपस्या का मतलब ये नहीं होता कि हम आपको दुखी कर देंगे, ऐसी तपस्या आपको कराएंगे जो आप खुश होकर तपस्या में लीन हो जाओगे और सफलता के द्वार तक पहुंच जाओगे। तो ऐसी हम आपको तपस्या कराएंगे। ये किन बच्चों के लिए है तपस्या? ये उन बच्चों के लिए है तपस्या। मैं शुरुआत करने से पहले आपको बता दूं कि हम जो Motion Education है वो जाहिर सी बात है साइंस बेस्ड competitive examination की तैयारी कराता है, हम उसमें बहुत एक्सपर्ट्स हैं। तो जाहिर सी बात है थ्री और फोर ईयर के वो प्रोग्राम्स हैं जो आगे जाके आईआईटी या मेडिकल की तैयारी करना चाहते हैं। इनमें वो कोर्सेज भी होते हैं जो बच्चे नॉर्मल नाइन्थ या टेंथ में जो जब आते हैं तो नॉर्मल कोर्सेज को करना चाहते हैं। मैं आज उनकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं उनकी बात कर रहा हूं जो olympiads के अलावा नाइन्थ में ही तय कर लेते हैं कि मैं आईआईटीएन बनूंगा या मैं डॉक्टर बनूंगा, या टेंथ में तय करते हैं कि मैं आईआईटीएन बनूंगा या डॉक्टर बनूंगा। आप सब लोग जानते हैं टेंथ में भी बोर्ड खत्म होने की बातें हो रही है, काफी ज्यादा चांसेस हैं कि अब ये खत्म कर दिया जाएगा। तो जो बोर्ड का अपने को डर होता था, फियर होता था कि लगता था कि पहले हम बोर्ड करें, वो भी अब बात जाने वाली है। और जाहिर सी बात है कि बोर्ड पे अपन बात नहीं कर रहे हैं, बोर्ड की एक अलग इंपॉर्टेंस है, पर अगर ये टेंथ का बोर्ड हट गया तो अपने लिए ये सोने पे सुहागे वाली बात होगी। तो तीन से चार ईयर में तपस्या वाला कोर्सेज है। फिर से मैं आपको एक बार बोल दूं, ये उनके लिए है जिन्होंने नाइन्थ या टेंथ में तय करना चालू कर देते हैं कि मुझे आईआईटीएन या डॉक्टर बनना है। इसके लिए ये भी हम सोचे सर हम कैसे तय करेंगे कि क्या हम आईआईटी मटेरियल हैं कि नहीं है, क्या सर हम डॉक्टर के लिए मटेरियल हैं कि नहीं है। मेरे क्योंकि मेरे बड़े भैया ऑर्थोपेडिक वाले थे या उनका बहुत अच्छा हॉस्पिटल था, मैं उनसे प्रभावित हो गया, उनकी परसेंटेज से प्रभावित हो गया और मैंने सोच लिया कि मेरे को डॉक्टर बनना है, पर क्या वास्तविकता में मेरे लिए मेरी काबिलियत है डॉक्टर बनने की? उसके लिए भी हमने एक टेस्ट रखा है Nishkarsh, जो मैं इसके बाद में आपको बताऊंगा। हम आपको कोई भी भ्रमित करने का प्रयास नहीं करेंगे या गलत सलाह नहीं देंगे जो हमारे स्वार्थ से प्रेरित हो। बार बार मैं एक बात कहता हूं, जो भी बात आपको कहूंगा एक शिक्षक के रूप में कहूंगा और वो शिक्षा से प्रेरित होगी, स्वार्थ से प्रेरित नहीं। ये ये वास्तविकता है, क्योंकि हमें जो भी मिला है बच्चों की वजह से मिला है, उसमें मैं अभी नहीं जाना चाहता हूं, बट सच्चाई यही है। तो जो भी बात कहूंगा वो शिक्षा से प्रेरित होगी, स्वार्थ से प्रेरित नहीं। तो मैं एक Nishkarsh टेस्ट भी इसके बाद में आपको बताऊंगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आप कौन सी फील्ड के लिए बने हुए हो। पर अगर सोचिए, आज आपने सोच लिया नाइन्थ और टेंथ के आप बच्चे हैं और आपने सोच लिया कि मैं आगे जाके आईआईटीएन बनूंगा और डॉक्टर बनूंगा, और उस Nishkarsh टेस्ट ने भी निकाल के बताया कि हां आप आईआईटी मटेरियल हो, आप डॉक्टर के मटेरियल हो, तो फिर आपको Tapasya करना शुरू कर देना चाहिए। आज उन्हीं बच्चों के लिए बात हो रही है। तो शुरुआत करते हैं। ये मोशन का जो थ्री और फोर ईयर का कोर्स लॉन्च हो रहा है, ये क्या है? और सर आपके पास पहले भी नाइन्थ और टेंथ में बच्चे हैं, आप पहले भी कोर्सेज चलाते हैं, तो इसमें डिफरेंस क्या है वो मैं आपको बताता हूं। अभी तक जो भी हम नाइन्थ और टेंथ के बच्चे के लिए कोर्सेज चला रहे थे, उनको जाहिर सी बात है हम नाइन्थ के सिलेबस के साथ उनको फोकस करा रहे थे IJSO, NTSE, different olympiads के, टेंथ के साथ NTSE, डिफरेंट olympiads के लिए, उसके लिए उनको फोकस करा रहे थे। जाहिर सी बात है जब वो इस तरह के olympiads के लिए तैयारी करते हैं तो उनका एक बेस मजबूत हो जाता है JEE और NEET के लिए भी। पर हम उनको हंड्रेड परसेंट फोकस नहीं कर रहे थे JEE और NEET के लिए। पर अब जो कोर्सेज लेके आ रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट फोकस्ड होंगे JEE और NEET के लिए। यानी कि अगर कोई बच्चा नाइन्थ में आ रहा है अगर इस ईयर में, तो वो चार साल बाद अगर JEE की तैयारी कर, करना चाहता है तो उसके लिए पूरे चार साल का बैच होगा JEE का, बिल्कुल अलग सेपरेट, बिल्कुल अलग बैच, बिल्डिंग भी अलग, उन्हीं बच्चों के साथ जिस बिल्डिंग में JEE के कैंपस चलता है वहां पे उनको पढ़ाया जाएगा, और NEET के जो बच्चे हैं उनके लिए NEET को पढ़ाया जाएगा। तो ये बहुत सारी बातें जो अपन इसमें करने वाले हैं। इस सेशन को ध्यान से सुनिएगा। अगर आप अभिभावकगण भी हैं जिनके बच्चे नाइन्थ या टेंथ में हैं तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ है। ये जो लिखा हुआ है कॉन्टेंट ये नॉर्मल है, आप इस पीपीटी को डाउनलोड कर सकते हैं नीचे से। इसमें सिर्फ ये बताया गया है कि कॉम्पिटिशन टफ है, अट्ठारह लाख के आसपास बच्चे NEET देने वाले हैं, बारह दस से बारह लाख के बच्चे JEE देने वाले हैं। तो जाहिर सी बात है जब इतनी संख्या में बच्चे एग्जाम देते हैं तो महत्वपूर्ण यह है कि हम पहले दस हजार बीस हजार में हमारा नंबर आना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि आपकी रफ्तार, आपके बच्चे की रफ्तार तेज होगी या धीरे होगी, हो सकता है उसकी रफ्तार तेज हो, पर अगर वो लंबे समय तक उस तेज रफ्तार से दौड़ेगा तो ये जो सफर है अट्ठारह लाख से दस हजार तक का, या अट्ठारह लाख से फर्स्ट तक का, या अट्ठारह लाख से अंडर हंड्रेड तक का, ये सफर आसान हो जाएगा। उसके लिए हमें Tapasya करनी पड़ेगी। तो Tapasya Safalta तक की, इसमें अपन बात कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं फोर ईयर प्रोग्राम, ये उन बच्चों के लिए है जो नाइन्थ क्लास में आते हैं। जी हाँ, नाइन्थ में जो बच्चे आते हैं उनके लिए बात करनी है। अच्छा घबराइए मत, फिर मैं आपको कह रहा हूं, कई बार बच्चे सोचते हैं नाइन्थ में सर नाइन्थ से हम तैयारी चालू कर देंगे, अभी तो हमें सिर्फ स्कूल जाना पड़ता है और स्कूल के बाद सिर्फ दो तीन घंटे पढ़ते हैं। हम कोई आपसे एक्सपेक्टेशन नहीं करते कि नाइन्थ के बच्चे से हम पंद्रह घंटे पढ़ाएंगे, बट नहीं, पर राह सही होनी चाहिए। वो जो कहते हैं ना कि गड्ढा एक ही जगह खोदना चाहिए, तो आप जो हमारी माता जी कहना सुनाती थी कि भाई पानी नहीं निकल रहा है तो गड्ढे अलग अलग जगह खोदोगे तो पानी नहीं निकलेगा, एक ही जगह खोद लोगे तो पानी निकल आएगा। तो मैं कह रहा हूं अगर आज सोच लिया कि आईआईटीएन बनना है या डॉक्टर बनना है तो गड्ढे का गड्ढे को एक ही जगह खोदना चालू कर लीजिए, तो पानी बहुत अच्छा जल्दी भी निकलेगा और मीठा भी निकलेगा। यानी कि हम बारहवीं के साथ ही अपने इंजीनियर यानी कि आईआईटीएन और डॉक्टर बनने का सपने को पूरा कर पाएंगे। तो अगर आप नाइन्थ के बच्चे हो तो आपके लिए फोर ईयर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है JEE के लिए और फोर ईयर Tapasya NEET प्रोग्राम है किसके लिए, जो NEET के, जो, जो डॉक्टर की तैयारी करने वाले हैं। अगर मैं इसमें बात करूं तो इसमें हम क्या-क्या करने वाले हैं, इसमें जाहिर सी बात है हम आपका कवर करेंगे नाइन्थ का सिलेबस जो आपके स्कूल का होगा, और हम साथ में कवर करेंगे JEE का सिलेबस। ओ हो हो सर, ये कैसे कवर करेंगे ये मैं आपको बताता हूं। जब हम नाइन्थ का सिलेबस कवर करेंगे, उसी के साथ अगर तुम्हें थोड़ा बहुत आइडिया हो तो JEE और NEET में जो सिलेबस होता है वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस होता है। अगर मैं आप बात करूं JEE और NEET में तो करीब करीब 90 चैप्टर्स होते हैं जो करीब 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 क्या पूरे इलेवेंथ और ट्वेल्थ के मिक्सचर होते हैं। ठीक है सर, बहुत बढ़िया बात है। अच्छा, खूबसूरत बात क्या है मैं आपको बताता हूं। हमारे कोर्स की डिजाइन बहुत सुंदर है। आप ये मान लीजिए जो चैप्टर नाइन्थ में आता है ना वही इलेवेंथ में भी आता है, ऐसा ऑलमोस्ट होता है। जैसे मोशन इन वन डी अगर अपन फिजिक्स में बात करें तो नाइन्थ में भी है और इलेवेंथ में भी है, और उसी का अपर लेवल JEE में भी है। यानी कि क्या अगर हम नाइन्थ में ही अपना बेस स्ट्रॉन्ग कर लें और उसका लेवल उस इलेवेंथ तक ले जाएं और JEE तक ले जाएं, तो मोशन इन वन डी जो नाइन्थ में था वो इलेवेंथ में था और वो JEE में, उन तीनों का सफर हम एक साथ तय कर सकते हैं। तो हमारी नाइन्थ भी अच्छी होगी और हमारी JEE भी अच्छी होगी। ऐसे ही अगर NEET की बात करें तो अपन नाइन्थ की भी तैयारी यहीं करेंगे और अपन NEET की भी तैयारी यहीं करेंगे। अच्छा सर, ये बात तो आपकी बिल्कुल सही है, तो हम दोनों की तैयारी एक साथ करेंगे, नाइन्थ की भी और JEE की भी। क्या सर हम बहुत एक्स्ट्रा पढ़ेंगे? नहीं। अगर आपको मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेके समझाता हूं कि मान लीजिए, मान, ध्यान सुनना मेरी बात को, ध्यान समझिएगा। अगर आप ध्यान समझिए तो जो इसकी स्ट्रक्चरिंग है इस कोर्स की वो किस प्रकार से है वो मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए कि 90 चैप्टर्स हैं JEE या NEET में, है ना, अप्रोक्सीमेटली इतने ही हैं लगभग लगभग, ठीक। JEE NEET में 90 चैप्टर्स हैं। अच्छा, अगर इस 90 में से अगर अपन बात करें तो अपन ऐसा मान सकते हैं अप्रोक्सीमेटली कि 40 चैप्टर्स हैं इलेवेंथ के और 40 या 50 चैप्टर्स जो अपने हैं वो चैप्टर्स हैं किसके, ट्वेल्थ के। ठीक भाई, ये बात समझ में, अप्रोक्सीमेटली आइडिया ले रहा हूं मैं आपको, नंबर्स वेरी कर सकते हैं। तो ये 40 इलेवेंथ के हैं और 50 ट्वेल्थ के हैं। इस 40 जो इलेवेंथ के हैं, इस 40 में अगर, अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस 40 में करीब करीब नाइन्थ क्लास में जो चैप्टर्स होंगे ये करीब करीब होंगे, अपन ये मान के चलें करीब करीब 30, 28 से 30 आप मान सकते हो, 28 से 30 चैप्टर नाइन्थ में होंगे। अच्छा, 10 से 12 नहीं होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। 28 से 30 चैप्टर कहां पे होंगे, नाइन्थ में। यानी कि अगर अपन बात करें, जैसे अगर अपन JEE की बात करें तो JEE में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स में जो अगर 40 चैप्टर हैं किसमें, JEE में इलेवेंथ वाले सिलेबस से, तो उसमें नाइन्थ में जो सिमिलर हेडिंग के टॉपिक्स होंगे वो 28 से 30 होंगे। अगर इन 28 से 30 चैप्टर को नाइन्थ में ही मैं इस लेवल का पढ़ लूं, अरे हाँ सर, इस लेवल का पढ़ लूं तो क्या मेरी नाइन्थ भी अच्छी होगी, मेरी इलेवेंथ भी अच्छी होगी और मेरी JEE और NEET भी अच्छी होगी। बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है। सर ऐसे कैसे पढ़ पाऊंगा सर मैं? बिल्कुल पढ़ पाओगे अगर मन में ठान लिया कि आपको आगे जाके अच्छा बनना है, टॉप रैंक लानी है तो कर पाओगे। ये कोई खास बात नहीं है। सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि क्लासेस के साथ साथ, क्लासेस के साथ साथ आपको सिर्फ और सिर्फ चार से पांच घंटे रोज पढ़ने हैं, बस। क्लासेस के अलावा अपन जो बोलते हैं उसके अलावा आपको चार से पांच घंटे जो पढ़ सकते हैं अपन, कोई खास बात नहीं है। अपनी लाइफ भी इंजॉय करेंगे और अपनी तैयारी को भी फोकस करेंगे। बस हम ये समझ गए हैं कि हमें गड्ढा कहां खोदना है, इससे हमें फायदा होने वाला है। इन द सेम वे अगर मान लीजिए पचास हैं तो जो अगर अपन पचास जो ट्वेल्थ के टॉपिक हैं, जब नाइन्थ की बात खत्म हो जाएगी, नाइन्थ में अपन ऐसे पढ़ेंगे, ऐसे ही टेंथ का जो सिलेबस होता है वो ट्वेल्थ का होता है। किसका होता है? ट्वेल्थ का। अच्छा भाई, ट्वेल्थ का सिलेबस होता है तो ट्वेल्थ का जब वो सिलेबस होता है तो इन द सेम वे जो टेंथ में टॉपिक्स हैं उस उन पचास में से ये मान के चलिए आपकी करीब करीब आपको आप ये मान चल, मान के चल सकते हो कि करीब पैंतीस से चालीस चैप्टर आपको टेंथ में मिल जाएंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में। इनको भी हम किस लेवल का पढ़ लेंगे भाई? JEE या NEET का। ओ हो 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 हो। तो सोचो नाइन्थ और टेंथ में अगर अपने अप्रोक्सीमेटली आइडिया ले लें तो तीस और चालीस, इस नब्बे में से क्या करीब करीब जब हमारी टेंथ पास हो जाएगी, जब हम टेंथ पास करेंगे, जब दुनिया सोचेगी टेंथ पास कर ली अब मैं कुछ आगे करूंगा, तब हम तब हम करीब करीब ये मान के चलिए कि sixty five to seventy percent, seventy chapters हमारे कंप्लीट हो चुके होंगे हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए। जब हम बात करेंगे टेंथ पास करेंगे सब बोर्ड के लिए, वैसे तो हो सकता है बोर्ड चलाई जाए, तो जब हम टेंथ पास करेंगे तो हमारे इतने चैप्टर्स खत्म हो चुके होंगे। ध्यान से देखो तो शायद तुम्हारा पिचहत्तर प्रतिशत सिलेबस खत्म हो चुका होगा। अरे वाह सर, अब हम इलेवेंथ में क्या करेंगे? अब हम इलेवेंथ में क्या करेंगे, ध्यान सुनना। अब हम इलेवेंथ में करेंगे, इलेवेंथ में, इलेवेंथ में अब हम करेंगे क्या, ध्यान से देखो भाई, इलेवेंथ में अब हम करेंगे क्या, बचे हुए चैप्टर, ये जो मान लीजिए बीस एक चैप्टर बच गए ना, ये ट्वेंटी चैप्टर्स जो बच गए अप्रोक्सीमेटली जो मैं आपको बोल रहा हूं, ये जो ट्वेंटी चैप्टर्स बच गए ये अपन करेंगे और इलेवेंथ के एट्टी परसेंट टाइम में खत्म हो जाएंगे बीस चैप्टर। और हमारा आप ये मान के चलिए कि जब इलेवेंथ का सिलेबस मान लीजिए अप्रैल में चालू होता है, यानी कि दो हज़ार पच्चीस में, दो हज़ार तेईस में जो दे रहे हैं, दो हज़ार तेईस से चौबीस, दो हज़ार चौबीस से पच्चीस, दो हज़ार पच्चीस अप्रैल में जब तुम्हारा इलेवेंथ का चैप्टर चालू होगा तो दो हज़ार पच्चीस दिसंबर, दो हज़ार पच्चीस दिसंबर तक तुम्हारा पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा। ओ हो हो हो, सोचो कब तुम फ्री हो गए, तुम फ्री हो गए दो हज़ार पच्चीस दिसंबर, तुम्हारे लिए कोर्स कंप्लीट।
और टेंथ में शानदार नंबर, नाइन्थ में शानदार नंबर, और इलेवेंथ के पूरा कंप्लीट हो चुका, ट्वेल्थ पूरा कंप्लीट हो चुका, और तुम्हें एग्जाम कब देना है बताओ मेरे को? तुम्हें एग्जाम देना है 2027 में, 2027 में। ओ हो हो, 2027 में एग्जाम देना है और टाइम बच रहा है कितना? 2025, दो एक अपने पास पूरा टाइम बच रहा है, करीब करीब ये मान के चलिए कम से भी कम अपने पास टाइम बचेगा 15 से 18 महीने। अब सोचो इस 15 से 18 महीने में क्या करेंगे? इस 15 से 18 महीने में टफ सवाल करेंगे, बहुत सारे सवाल करेंगे, टेस्ट देंगे, रिवीजन करेंगे, टेस्ट देंगे, रिवीजन करेंगे, टेस्ट देंगे, रिवीजन करेंगे, अपनी गलतियों को सुधारेंगे, तो तुम्हारा स-, तुम्हारा सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता। मैं कह रहा हूं तपस्या कर ली ना तो जीवन भर, जीवन भर लोगों, लोगों के लिए तुम प्रेरणा बनोगे, ये सच्चाई है। इसलिए आज तो थोड़ी तपस्या करनी पड़ेगी, और ऐसी कोई खास तपस्या नहीं है। जो प्रेशर इलेवंथ या ट्वेल्थ में आता है वो खत्म हो जाएगा। So that is how we have structured ninth courses, that is 4 year program. Believe me, believe me, अगर जो मैं कह रहा हूं, अगर कोई बच्चा ये कर ले, जो कि टफ चीज नहीं है, अभिभावकगण भी मुझे सुन रहे हैं, ये मत सोचिए कोई स्ट्रेस प्रेशर होगा, वैसे भी मोशन है स्ट्रेस फ्री एजुकेशन के लिए फेमस है, हम बच्चों को वैसे ही बहुत लाइव करके पढ़ाते हैं, एनिमेशंस के थ्रू, इसके थ्रू, बहुत लाइव टीचर्स एंगेजमेंट करके, so don't worry about it. अगर बच्चे ने कर लिया, तपस्या सिर्फ इस बात की है कि इस पथ पर बने रहना। तपस्या इस बात की बताऊं, इस तपस, इस, इस पथ पर कोई कांटे वाली सड़क भी नहीं है, बढ़िया सड़क है, बस ये ध्यान रखना है कि इस तपस्या के पथ पर बने रहना है। 4 साल, मैं कह रहा हूं अगर आप 4 साल बने रह गए ना, जो मैं कह रहा हूं, मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं आपका बच्चा आपके डिजायर्ड कॉलेज में पहुंचेगा, कंफर्म, कंफर्म। हालांकि मेरे को इस मन से कहना नहीं चाहिए, पर ये जो कोर्सेज हम डिजाइन कर रहे हैं, इन कोर्सेज की कोई फीसेस भी बहुत ज्यादा नहीं रखी गई, फीसेस की डिटेल्स आपको नीचे दिखाई दे जाएंगी। इससे हमारा कोई लक्ष्य बहुत कोई रेवेन्यू जनरेट करने का नहीं है, ऑनेस्टली स्पीकिंग। हमारा इससे लक्ष्य है कि हमें ऐसे बच्चे मिले जो हम कहते हैं ना कि हमारा विश्वास हर विद्यार्थी का, तो जो बच्चा भले थोड़ा सा एवरेज भी हो ना, वो भी अगर ये 4 साल कर ले तो टॉप रैंक्स तक पहुंच सकता है। एवरेज बच्चा हो सकता है कि अगर वो 11वीं से चालू करे या 12वीं के बाद चालू करे तो हो सकता है वो अपनी डिजायर्ड कॉलेज या टॉप रैंक तक नहीं पहुंच सके, पर वो अगर आज से सोच लेगा तो पहुंच जाएगा, तो पहुंच जाएगा। आप ये मत सोचिए टॉपर्स के लिए, ये मिथ है कि टॉपर्स के लिए, बल्कि मैं कहता हूं 3 ईयर या 4 ईयर प्रोग्राम उनके लिए जिनके ब-, जो बच्चे थोड़े एवरेज हैं, उनके भी टॉप रैंक्स में आने के चांसेस इससे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। ये सच्चाई है। कई बार पेरेंट्स क्या सोचते हैं मेरा बच्चा इंटेलिजेंट है तभी मैं 4 ईयर का कराऊंगा। अरे आपका बच्चा अगर थोड़ा सा एवरेज है, थोड़ा सा एवरेज, जैसे कि मैं खुद भी एवरेज था, है, तो मेरे को ऐसा कोर्स करना चाहिए था भाई। अगर मैं फास्ट था, मैं बहुत तेज ही दौड़ लेता था, तो फिर तो मुझे समय कम भी होता तो भी मैं कर सकता था। यस और नो? हम टॉप रैंक से पीछे भले भाग रहे हैं, पर 1 हो चाहे 60 हो, अरे सबको 1 से लेकर 100 वाले तक सबको अपनी मन की ब्रांच मिल जाती है। ये सच्चाई है, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। अरे पर मैं कह रहा हूं बच्चा एवरेज हुआ तो 90 रैंक 80 रैंक ला सकता है, तो इसलिए उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सिर्फ वो नहीं देखे जिनके बच्चे स्कूल के टॉपर हैं, ये उनके लिए भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो सपना रखते हैं, जिनके बच्चे और जिनमें काबिलियत है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। खैर इन द सिमिलर वे अगर हम बात करें तो Tapasya का 3 ईयर प्रोग्राम जो हमारा है वो 10th वाले का है। अच्छा, कई बार बच्चे सर 9th वालों को तो ज्यादा टाइम मिलेगा, अरे जो 11th वाले आते हैं उनको तो और कम मिलेगा, जो 12th वाले आएंगे उनको तो और कम मिलेगा। तो अपने 10th वालों के लिए in the similar way we have structured, हमने फिर से वही करा कि हम क्या करने वाले हैं, 10th और JEE, 10th और JEE, और यहां पे भी कैसे, यहां पे भी अगर अपन बात करें तो 10th और NEET, ऐसे हमने स्ट्रक्चरिंग करी है। इसमें जाहिर सी बात है फिर से हम वही करेंगे। हम क्या करने वाले हैं बता रहा हूं मैं आपको। 10th में जो आपके करीब करीब 10th के जो सिलेबस है उसमें मान लीजिए JEE और NEET के 90 चैप्टर्स हैं, इसमें से ध्यान से समझिए 90 जो आपके चैप्टर्स हैं JEE और NEET को लेके अप्रोक्सीमेटली है ये सब कुछ, है ना। तो JEE और NEET की अगर अपन बात करें, इस 90 में से मान लीजिए 50 10th के हैं जो कि 12th के साथ मैच होते हैं। इस 10th में जो अगर अपन बात करें तो इसमें जो अगर अपन रियलिटी में बात करें तो 10th में इस ये जो ये जो 11th और 12th के रिवीजन हुआ था 50 12th वाला जो मैंने पिछली साइड में भी करा था, उसको ध्यान से सुने। इस 50 में से इसमें हो सकता है कि 40 के आसपास चैप्टर हों, तो ये तो कवर होंगे ही होंगे। अच्छा, इसमें समस्या आती है कई बार को लगता है कि ना, जैसे फिजिक्स में अगर बात करें तो बच्चे को अगर अपन मान लीजिए ऑप्टिक्स पढ़ा रहे हैं तो हो सकता है ऑप्टिक्स में थोड़ा सा कुछ इलेवंथ का भी बेस आ जाए, तो ये पढ़ाया जाएगा 40 chapters with required base of eleventh, base of eleventh. तो ऐसे नहीं पढ़ा दिया जाएगा कि सर आपका बेस ही इलेवेंथ में, इलेवेंथ का जो आपको चाहिए, यानी कि नाइन्थ का जो चैप्टर आपको चाहिए, जिसे मैं नाइन्थ और इलेवेंथ एक बोल रहे हैं, वो चैप्टर जो आपको चाहिए उस चैप्टर के लिए ट्वेल्थ को पढ़ने के लिए, वो उसको साथ में पढ़ाया जाएगा ताकि आपको कोई तकलीफ ना आए। ये पूरा कंप्लीट कर दिया जाएगा ढंग से, एकदम अच्छे से। तो आप ये समझ के चलो कि टेंथ वाला जो बच्चा होगा उसका अप्रोक्सीमेटली इस पूरी कहानी में अगर अपन बात करें, जो टेंथ का जब सिलेबस खत्म होगा तो अपन ये बात अगर अच्छे से समझें तो ये मान के चलिए कि 60% ऑफ सिलेबस, 60% ऑफ सिलेबस ऑफ JEE और NEET will be completed. Basic level, basic level JEE NEET will be completed along with 10th, ये हो चुका होगा। फिर से वही बात कि अगर अपन बात करें तो ये वाला बच्चा जब इलेवेंथ में आएगा तो पूरी इलेवेंथ में उसके बचे हुए इलेवेंथ के टॉपिक, ताकि इलेवेंथ भी अच्छी हो जाए, ये पूरे कंप्लीट करा दिए जाएंगे। और करीब करीब आप ये वाला बच्चा एग्जाम दे रहा होगा 2026 में, तो 2026 में जब ये एग्जाम दे रहा होगा तो ये करीब करीब एक साल पहले फ्री हो चुका होगा। इसको 18 महीने की बजाय, जैसे नाइन्थ वाले को मिल रहे थे 15 से 18, इसको 12 महीने मिलेंगे। कितने? 12 महीने। उस 12 महीने से पहले यानी कि 2026 अप्रैल या मई में अगर ये देने वाला है तो 2025 मार्च या अप्रैल तक इसका, मार्च के वैसे हमारी प्लानिंग है पूरी, पर मार्च तक 2025 मार्च तक इसका पूरा एक बार सिलेबस खत्म हो चुका होगा और इसको पूरे 12 महीने मिलेंगे। इसको पूरे 12 महीने मिलेंगे क्या करने के लिए? इसको पूरे 12 महीने मिलेंगे वापस रिवीजन करने के लिए। और 12 महीने बहुत होते हैं भाई। तो ये मत सोचो हम लेट हो गए, टेंथ वाले तो लेट हुए नहीं, नाइन टेंथ वाले कोई लेट नहीं हुए, नाइन्थ वाले बढ़िया जल्दी है, टेंथ वाले भी बढ़िया जल्दी है, इलेवंथ वाले थोड़े से लेट है, थोड़े से, थर्टीन वाले थोड़े और लेट। खैर अगर लक्ष्य अपन सोच लें, अपन ने पढ़ाई करी हो तो अपन कभी भी पार पा सकते हैं, बट चांसेस ऑफ सक्सेस बढ़ जाते हैं, इसमें कोई शक और संशय वाली बात नहीं है अगर हम समय से इस बात को सोच लें कि हमें क्या स्टार्ट करना है। तो ठीक है भाई, ये बात हम समझ गए। तो ऐसे हमारे JEE और NEET के 3 और 4 ईयर प्रोग्राम हैं। कुछ कुछ बातें मैं आपको और बताता हूं जो आपके काम की होंगी। कौन कौन सब्जेक्ट करेंगे सर आप 9th और 10th में सर सिर्फ JEE NEET के सब्जेक्ट ही पढ़ाओगे? नहीं भाई, हम सब पढ़ाएंगे। हमारे यहाँ पे 2 डिवीजन है, फाउंडेशन, अगर अपन बात करें जो मोशन के बेसिक जो आपसे रिलेटेड जो, अ, डिवीजन है वो है एक तो फाउंडेशन। जो फाउंडेशन क्या क्या देखती है भाई ध्यान से देखो, अपन समझते हैं। एक हमारा फाउंडेशन डिवीजन है, एक हमारा JEE डिवीजन है। इनका पूरी टीम्स अलग है, इनके डीटीपी ऑपरेटर्स अलग है, इनके टीचर्स अलग है, इनका एकेडमिक सिस्टम अलग है, इनका सब कुछ अलग है, एवरीथिंग, क्योंकि स्ट्रक्चरिंग अलग होनी चाहिए। ये जो फाउंडेशन वाले हैं ये बेसिकली देखते हैं 6 से लेकर 10 तक का बेसिक करिकुलम और olympiads. इनका काम है olympiads को देखना और इनका काम है बेसिक, है ना, करिकुलम को देखना। JEE JEE देखता है, NEET NEET देखता है। JEE के एक्सपर्ट अलग है, एकेडमिक हेड अलग है, हेड अलग है, सब कुछ अलग है। मैं थोड़ा एलाबोरेटिव वीडियो इसलिए बना रहा हूं ताकि आपको क्लैरिटी आए कि कोर्स कैसे चलने वाला है या हमारी क्या सोच है इस कोर्स को लेके। तो JEE और NEET के हमारे सब हेड्स अलग हैं। अब जाहिर सी बात है कि अगर हमें नाइन, नाइन्थ के लिए या टेंथ के लिए अगर हमें Tapasya का कोर्स बनाना है तो अगर JEE Tapasya में बच्चा आ रहा है तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, और अगर NEET Tapasya में आ रहा है तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, है कि नहीं? उनका भी कॉम्बिनेशन होना चाहिए और इनका भी होना चाहिए। इसका मतलब क्योंकि JEE के जो टीचर है वो तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स पढ़ा देंगे, पर बाकी सब्जेक्ट कौन पढ़ाएगा? ये डिवीजन पढ़ाएगा, यानी कि सब कुछ पढ़ाया जाएगा, physics chemistry maths biology SST mental ability English Hindi, सब जो आपको आपके बेसिक करिकुलम के लिए चाहिए वो सब मिलेगा। अच्छा, यानी कि और JEE वाले को फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डीप तक पढ़ाई जाएगी और ये सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। NEET वालों को फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी डीप तक पढ़ाई जाएगी और ये वाले स्कूल के लेवल तक पढ़ाए जाएंगे, ताकि आपके 9th और 11th में भी और 10th में भी नंबर कम ना हो। बात बिल्कुल सही है sir. So this is a philosophy. अगर अपन एक छोटी सी बात और करें कि अपन इसमें और कैसे करने वाले हैं, ध्यान समझो। बच्चे के मन में आता है सर कैसे मैच होगा सर, एनएलएम सर कैसे होगा? मान लीजिए फिजिक्स में मैं आपको बात करूं कि मान लीजिए मोशन इन वन डी है, वो 9th में भी है, 11th में भी है, JEE में भी है, तो उसका बेसिक पर्पस मैं आपको बेसिक तरीका बताता हूं। सबसे पहले आपको मान लीजिए तो आपको सबसे पहले फाउंडेशन का जो टीचर है, कौन है फाउंडेशन का जो टीचर है, वो फाउंडेशन का टीचर आपको पहले बेसिक्स कंप्लीट कराएगा फिजिक्स के, बेसिक्स, बेसिक्स कंप्लीट कराएगा फाउंडेशन का टीचर, ठीक है। जब उसके बेसिक कंप्लीट हो जाएंगे तो वो उस सब्जेक्ट के लिए ट्रांसफर कर दिया जाएगा JEE या NEET डिवीजन को। हमारी बेसिक प्लानिंग ये है, जो आप ध्यान से देखें कि अगर आपका कोर्स अप्रैल को चालू हो रहा है तो अप्रैल से लेकर जून तक, अप्रैल से लेकर जून तक, अगर JEE का बच्चा, मैं आपको एग्जांपल देता हूं, तो JEE का अगर बच्चा है तो उसके लिए अप्रैल से लेकर जून तक फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के बेसिक्स कंप्लीट करा देगा कौन? फाउंडेशन।
पहले तीन महीने में उसके बेसिक कंप्लीट करा दी जाएंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के। इस दौरान इसको मेंटल एबिलिटी या इंग्लिश हिंदी की बहुत मिनिमम या जीरो के बराबर क्लासेस लगेंगी। जब ये बेसिक हो जाएगा complete, he will be transfer to JEE और NEET डिवीजन। अब ये सीनियर टीचर्स के खेमे में चला गया, जो बच-, जो, जो वो, ये उन टीचर से पढ़ेगा अब, जो जैसे कि हम जो, जैसे कि मैं खुद भी JEE के और NEET के बच्चों को पढ़ाता हूं, तो फिर इन बच्चों को हम पढ़ाने लगेंगे, हमारे जैसे टीचर पढ़ाने लगेंगे। अच्छा, और उसी लेवल तक ले जाएंगे जिस तक इनको ले जाना है। इनके लिए मटेरियल भी वही डिजाइन करा गया है जो JEE वालों के लिए होना चाहिए या NEET वालों के लिए होना चाहिए। और इस, इसके साथ साथ, इसके साथ साथ इनके जो बाकी सब्जेक्ट्स थे उनकी क्लासेस चलती जाएगी। तो it will be right combination of the right experts, right combination of right experts. JEE के एक्सपर्ट्स भी पढ़ाएंगे और फाउंडेशन के एक्सपर्ट्स भी पढ़ाएंगे, NEET के एक्सपर्ट्स भी पढ़ाएंगे और फाउंडेशन के एक्सपर्ट्स भी पढ़ाएंगे। Is that clear? Yes sir. तो आप सोचो, अगर ये प्लानिंग, हमने तो बहुत बढ़िया प्लानिंग कर रखी है। हम बच्चों को बार-बार ये कहते हैं कि अगर हम, आप और पेरेंट्स ये तीनों मिलकर अपने कर्तव्यों का निर्वाह सही से कर लें तो सफलता किसी कीमत पे नहीं रुक सकती। हमारे कर्तव्य का निर्वाह हम पूरा करेंगे, ये मैं आपको वादा करता हूं। और मैं आपको इस, इस बात और इस बात की गारंटी भी देता हूं कि आपके फादर एंड मदर का कर्तव्य का निर्वाह भी वो 110% करेंगे। आपके कर्तव्य के निर्वाहों की बात हो रही है कि आपको पढ़ना पड़ेगा, करना पड़ेगा, इस तपस्या में सजग रहना पड़ेगा और निरंतर बने रहना पड़ेगा, तो हम कर पाएंगे, सेलेक्ट हो सकते हैं हम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब सर आपने इतनी सारी बातें तो कर ली, कोर्स फीचर्स जो अपने हैं बहुत सारे कि भाई शेड्यूल क्लासेस लगेंगी, डाउट काउंटर्स लगेंगे, बहुत इस पे मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलना चाहता हूँ। इट इज़ वेरी स्ट्रक्चर्ड, कोई भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको टीचर की क्लास समझ में आए, आपको वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, आपको टेंशन लेनी है, आपको बोर्ड की क्लासेस के लिए सारे वीडियो लेक्चर्स हमारी ऐप पे सब कुछ है, video lectures, video solutions, doubt counters, DPPs, sheet, sheet के वीडियो सॉल्यूशंस, उनके text solutions, everything you will get. एक एक फीचर को अगर मैं एक्सप्लेन करने लगूंगा तो बहुत टाइम लगेगा, उस पर मैं अभी नहीं जाना चाहता हूं। But all the features which is required for a good curriculum, for a good academic structure, I can 100% sure you कि वो आपको नंबर 1 वैल्यू का मिलेगा। बिल्कुल चिंता नहीं करनी है अपने को, ठीक है। तो भाई ये अपना स्टडी मटेरियल बहुत शानदार होगा, कोई चिंता करने की बात नहीं है। तो ऐप वगैरह, फिर से कह रहा हूं, आप अगर कोई क्लास छूट गई तो वीडियो लेक्चर्स, <clears throat> जो आपको स्टडी मटेरियल मिल रहा है उसके टेक्स्ट सॉल्यूशंस, वीडियो सॉल्यूशन, सब कुछ मिलेगा in a very very proper way, in a very very proper way and in a very very structured way. जैसा कि मैंने शुरुआत में बोला कि हमारे कर्तव्यों का निव-, निर्वाह हम पूर्ण रूप से करेंगे, घबराने की और शर्माने की जरूरत नहीं है। चलिए आ जाइए, अब देखिए ये अपना क्या है, कंप्लीट मेंटरशिप, ठीक है, ये सब अपने को मिलेगा। How to enrol Tapasya 3 year program, जाहिर सी बात है कि आपको एडमिशन प्रोसीजर के लिए आपको स्कॉलरशिप जो टेस्ट है, बेसिकली मैं आपको बता दूं, ये एडमिशन प्रोसीजर के लिए आपको सिलेक्शन टेस्ट देना पड़ेगा, इसके बिना नहीं लेंगे हम। इस सिलेक्शन टेस्ट बेसिकली हमारा एक टेस्ट होता है जिसे हम बोलते हैं Nishkarsh.
Nishkarsh जो आपका टेस्ट है देना पड़ेगा। निष्कर्ष नाम क्यों है मैं आपको बता दूं, हालांकि इसके अलग से भी एक वीडियो है। बेसिकली कई बार बच्चा सोचता है, जैसे कि मैंने बोला कि यार मैं तो डॉक्टर बनना चाहता हूं, पर वो वाकई में डॉक्टर बनने वाले की बजाय उसके में सीए बनने के गुण ज़्यादा हैं, पर वो किसी से फैसिनेट होकर डॉक्टर बनने का सोचना है। तो टेस्ट आपको ये बता देगा कि आप सच्चाई में किसके लायक हो। मतलब हम बिना भेदभाव के, भले हम सही बताएं तो हम साइंस की तैयारी करवाते हैं, पर अगर आप साइंस का बेस आपका नहीं है, नहीं मतलब मैं नहीं बोल रहा हूं नहीं है, करा तो कुछ भी जा सकता है, पर ऐसा होता है ना हम किसी चीज़ में ज़्यादा अच्छे होते हैं, किसी में कम होते हैं। अगर आप, हमें लगता है कि आप सीए के लिए ज़्यादा बने हुए हैं, कॉमर्स के लिए ज़्यादा बने हुए हैं, तो हम आपको, हमारा ये टेस्ट आपको बताएगा कि you are more recommended towards, percentage में आपको बताएगा टेस्ट कि you are more recommended for commerce, you are more recommended for this. तो ये टेस्ट देना कंपलसरी होगा। बिना सिलेक्शन टेस्ट के आपका इस Tapasya Course में एडमिशन नहीं हो सकता। ईमानदारी से बताऊं तो बाकी हमारे कोर्सेज में हो सकता है कि सभी का एडमिशन होता हो, पर Tapasya Course में क्योंकि हमें भी तपस्या करनी है चार साल तक, हमें भी इन्वेस्टमेंट करना है, तो हम हर किसी को नहीं ले रहे हैं, लिमिटेड सीट्स हैं, हम कुछ ही बैचेज इसमें बनाएंगे, तो Nishkarsh टेस्ट के थ्रू ही ये हो सकता है। कैसे पढ़ाया जाएगा, मैं जानता हूं सारे बच्चे कोटा आ पाएं ये कोई ज़रूरी नहीं है, तो इसमें ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड होंगे। लाइव क्लासेस होंगी क्लासरूम से ही, जैसे क्लास में पढ़ाया जाएगा वैसे ही नाइन टेंथ के बच्चे को जो यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। जाहिर सी बात है फिजिकली आप क्लास में आके बैठते हो उसकी बात अलग होती है, पर किसी भी कारणवश अगर आप अपना शहर छोड़ के कोटा नहीं आ पा रहे हैं, आ जाएं तो बहुत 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 बढ़िया बात है। तो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में अपने इसको पढ़ाया जाएगा। पहला बैच चलेगा पाँच अप्रैल। इस पाँच अप्रैल को ये मत सोचिएगा कि डेट इतनी लेट है तो अभी तो हमारे पास बहुत समय है। टेस्ट आपका आठ और बाईस जनवरी को है। इस आठ तारीख के टेस्ट के लिए जुट जाइए। कैसे पेपर आएगा उसका सैंपल आपको नीचे दिया जाएगा, क्या टेस्ट के लिए करना होगा ये आपको दिखाया जाएगा। टेस्ट में सिलेक्शन टेस्ट है, ईमानदारी से मेहनत करिए, पहले फेज में आपका नंबर आ जाए। मैं आपको सही बताऊं तो इसके बाद दो फेज और आएंगे, डेट अभी हम अनाउंस नहीं कर रहे हैं, पर पहले फेज में आपका नंबर आ जाए ये इंपॉर्टेंट है। तो हो सकता है कि कुछ बच्चों को हम पहले में ले लें, कुछ को हम बाद के लिए रख लें, तो बाद में ना जाने के बजाय अपन पूरी तैयारी के साथ अभी पहले फेज में ही आ जाएं। आ सकते हैं कि नहीं आ सकते? यस और नो? हाँ सर आ सकते हैं, तो यस लिख दीजिए नीचे से कि हम कर लेंगे सर, कर सकते हैं, हम अभी से तैयारी चालू करेंगे। तो ये जो Nishkarsh टेस्ट है उसके पे हम क्या-क्या आपको बातें बताएंगे, उस पर अपनी है साइंस मैथ्स का, कॉमर्स का, साइंस का, आर्ट्स का, अदर्स का, आपका एक्यूमेन किधर की तरफ है ये ये टेस्ट बताएगा। बेसिकली टेस्ट इस प्रकार से होगा कि आपकी वो अलग-अलग स्किल्स को चेक करेगा। अकाउंटिंग में आप ज़्यादा अच्छे हो, स्टैटिस्टिक्स में आप ज़्यादा अच्छे हो, या आप मैथ्स आपकी ज़्यादा तेज़ है, या बायोलॉजी के लिए रटन, रटने की विद्या आपकी बहुत तगड़ी है। वो बेसिकली एक पूरा टेस्ट है जो आपको बताएगा कि किस सब्जेक्ट के लिए आप ज़्यादा बने हुए हो। हम आपको परसेंटेज में उसको शो करेंगे। तो Nishkarsh जो टेस्ट है वो आठ और बाईस जनवरी को होगा, उसके लिए अप्लाई करना नीचे आप चालू कर दीजिए। करियर सिलेक्शन टेस्ट इसको हम बोल रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं इसको करियर सिलेक्शन टेस्ट क्योंकि आपको बताएगा कि आपके लिए कौन सा सब्जेक्ट सबसे ज्यादा चूज कर सकते हैं आप लोग। कैसे टेस्ट देना है उसका लिंक आपको नीचे दिखाई दे रहा है, उसको भर लीजिए, उसको मैं ज़्यादा यहाँ पे नहीं दिखाई नहीं बता रहा हूँ, तो आप ये दे सकते हो। इसमें आप सिलेक्शन के साथ साथ अगर आप बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं तो स्कॉलरशिप भी आएगी। क्या आएगी? स्कॉलरशिप। बहुत अच्छे बच्चों के लिए हंड्रेड परसेंट भी आ सकती है, इसमें कोई शक और संशय वाली बात नहीं है, सिर्फ लिखने के लिए नहीं करा गया, कुछ बच्चों को मिलती है, पर जिसको भी हंड्रेड परसेंट मिलती है उसको अगले साल भी अगर हंड्रेड परसेंट लेनी है तो आप उसको उस, उस पूरे कोर्स में परफॉर्म करना पड़ता है। तो खैर Nishkarsh को आप सिलेक्शन टेस्ट की तरह लीजिए, वो सिलेक्शन टेस्ट प्लस आपका स्कॉलरशिप टेस्ट है। बाकी क्या हमें अभी Tapasya चालू कर देनी चाहिए? बिल्कुल चालू कर देनी चाहिए। मैं तो कहता हूं कि अगर आपको पता पड़ जाए कि आप कॉमर्स के बच्चे हो तो अभी से आपको बुक्स ले आनी चाहिए और उसके जो टॉप एग्जाम्स हैं उसकी तैयारी आपको कर लेनी चाहिए, इसमें गड़बड़ करने की जरूरत नहीं है। और फिर से बार बार कह रहा हूं, Tapasya का मतलब ये नहीं है कि हम आपको सिर्फ और सिर्फ कमरे में बंद कर देंगे, हम आपको खिलाएंगे भी सही, घुमाएंगे भी सही, पर पढ़ाएंगे भी सही, है कि नहीं? चलिए बहुत बढ़िया। तो आशा करता हूं कि आप इसी तरीके से हमारे बीच में प्रेम बनाए रखेंगे। मोशन के चैनल्स को आप सब्सक्राइब करते हैं ताकि ऐसी नॉलेज आपको आती रहे। अगर आप JEE के बच्चे, अगर आप JEE के एस्पिरेंट बनने वाले हैं तो आपको तीन चैनल हमारे सब्सक्राइब करने हैं। एक हमारा Motion Education का रेगुलर चैनल, एक आपको motion foundation का ताकि आपकी नाइन्थ से बेस बनी रहे, और तीसरा मोशन JEE का। अगर आप NEET के एस्पिरेंट हैं तो आप Motion Education के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, motion foundation को कर लीजिए और NEET को कर लीजिए। इन तीनों का उद्देश्य अलग अलग है, काम की बातें आती रहेगी। मेन चैनल पर हम आपको मोटिवेशन स्ट्रेटेजी लाते हैं, JEE पे JEE स्पेसिफिक, NEET पे NEET स्पेसिफिक, और फाउंडेशन पे सिक्स टू टेंथ की जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी आती हैं। तो जो भी चैनल आपके लिए रिलेवेंट है उसे आप जरूर कर लीजिए। काम के चैनल हैं, एंटरटेनमेंट के नहीं, एडुटेनमेंट के ये चैनल हैं, एड्यूटूरिज्म के चैनल हैं, इसको ध्यान में रखना है आपको, है कि नहीं? चलिए भाई, अब अपन इस सेशन को खत्म करते हैं। बहुत लंबा सेशन लिया पर काम का था, अगर ध्यान से सुना होगा तो बहुत बातें सीखने को मिलेगी और आपको प्रेरणा मिलेगी कि आगे हमें क्या करना है। मेरे व्यक्तिगत रूप, मेरे, मेरे साथ व्यक्तिगत रूप से इतना प्रेम बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। इस बार मोशन को भी बहुत प्रेम मिला है, उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। जब इतना प्रेम मिलता है तो हम, हमारे मन में भी कर्तव्य का बोध आता है और वो कर्तव्य ही है जो हमें निरंतर चलायमान रख रहा है। फिर से एक बार आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। Thank you.